आज हम बात करेंगे अगर आप ignou का एग्ज़ाम देने वाले हैं तो एग्जामिनेशन सेंटर पर आपको क्या क्या चीज़ें लेकर के जाना होगा और क्या क्या चीज़ें लेकर के नहीं जा सकते हैं। अगर आप इसके बारे में नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए, आपको सब कुछ अच्छे से पता चल जाएगा। और ignou से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर अभी तक आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो को आप देख सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो में मैंने डिटेल में बता रखा है कि एग्जामिनेशन सेंटर पर आपको क्या क्या गलती नहीं करना है। अगर करते हैं तो ऐसे में आपका पूरा का पूरा पेपर कैंसिल हो सकता है। और अब बात करते हैं इस वीडियो के बारे में कि जब आप एग्जाम देने के लिए Exam Centre पर जाएंगे तो वहां पर आपको क्या क्या चीजें लेकर के जाना होगा। तो देखिए, आपका एग्जाम जिस भी सेशन में रहता है, मॉर्निंग सेशन में या फिर आफ्टरनून सेशन में, तो एग्जाम स्टार्ट होने से चालीस या फिर पैंतालीस मिनट पहले ही आप Exam Centre पर पहुंच जाना, क्योंकि जब आप Exam Centre पर जाएंगे तो वहां पर आपको सीटिंग प्लान वगैरह देखना होगा। सीटिंग प्लान जो है Exam Centre के बाहर ही कहीं पर दीवार पर या फिर इस तरीके से बोर्ड पर लगा होगा। और इसमें आपको क्या देखना है, इसमें आपको ये देखना है कि आपको कौन से रूम नंबर या फिर कौन से हॉल नंबर में बैठना है। और इसमें जो है भीड़ भी लगा हुआ रहता है, तो आप टाइम से पहले ही पहुंच जाना, चालीस या फिर पैंतालीस मिनट पहले। तो ऐसे में आपको ज्यादा परेशानी नहीं होगा और आपको अच्छे से पता चल जाएगा कि आपको कौन से रूम नंबर या फिर कौन से हॉल नंबर में बैठ करके एग्जाम लिखना होगा। और साथ ही में यह भी होता है कि आपका एग्जाम जब भी स्टार्ट होने वाला रहता है, जैसे कि अगर आपका एग्जाम दो बजे से स्टार्ट है या फिर दस बजे से स्टार्ट है, तो एग्जाम स्टार्ट होने से दस या फिर पंद्रह मिनट पहले ही एग्जामिनेशन हॉल में एंट्री दे दिया जाता है और फिर आपको Answer Sheet दिया जाता है जिसका फ्रंट पेज आपको फिलअप करना होता है। अगर आपको फ्रंट पेज फिलअप करने के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है तो आप ये वीडियो देख सकते हैं, इसमें मैंने पूरा डिटेल में बता रखा है। और जब आपका एग्जाम स्टार्ट होने वाला रहता है, जैसे कि दो बजे से पेपर स्टार्ट है या फिर दस बजे से, तो पूरा दो बजे से या फिर दस बजे से ही स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि दो बजे या फिर दस बजे से आप डायरेक्ट एग्जाम लिखना स्टार्ट कर सकते हैं, आपको वहां पर परमिशन दे दिया जाएगा। बात करें कि क्या क्या चीजें आपको लेकर के जाना होगा, तो सबसे पहले जो आपका ignou का हॉल टिकट है, जिसे हम एडमिट कार्ड भी कहते हैं, ये आपको लेकर के जाना होगा। इसका प्रिंट आउट आपको निकलवाना होगा और ये लेकर के जाना होगा। प्रिंट आउट आप ब्लैक एंड व्हाइट या फिर कलरफुल कोई भी निकलवा सकते हैं। और साथ ही में अगर आपके हॉल टिकट पर फोटो नहीं है तो यहाँ पर आपको पासपोर्ट साइज का फोटो खुद ही पेस्ट करना होगा। इस तरीके से आपको क्रॉस सिग्नेचर करना होगा। अगर पहले से ही फोटो यहाँ पर आ रखा है तो आपको सिग्नेचर करने की जरूरत नहीं है। दूसरा क्या है कि ignou का जो आपका आईडी कार्ड है ये भी आपको लेकर के जाना होगा। इसका प्रिंट आउट आप निकलवा लीजिए, ये आपको वहां पर दिखाना होगा। इसके अलावा क्या है कि मान लीजिए कि अगर आपके पास आईडी कार्ड नहीं है तो आप कोई भी सरकारी डॉक्यूमेंट जिस पर आपका फोटो लगा हो, जैसे कि आपका आधार कार्ड हो गया या फिर पैन कार्ड हो गया, ये भी आप वहां पर दिखा सकते हैं। इससे भी आपको एग्जामिनेशन हॉल में एंट्री दे दिया जाएगा और फिर आप एग्जाम दे सकते हैं।
इसके अलावा यहाँ पर आपका ये भी सवाल रहता है कि जो एग्जाम बोर्ड रहता है ये आप लेकर के जा सकते हैं या फिर नहीं। तो इस चीज़ का वहाँ पर कोई खास ज़रूरत तो पड़ता नहीं है, लेकिन अगर आप फिर भी ले जाना चाहते हैं तो आप ट्रांसपेरेंट वाला जो है लेकर के जा सकते हैं। ऐसा जो रहता है बिल्कुल ही जिसमें आर पार दिखाई देता है, ये आप लेकर के जा सकते हैं। साथ ही में ये भी सवाल रहता है कि जो मोबाइल फ़ोन है इसको आप लेकर के जा सकते हैं या फिर नहीं। तो देखते हैं कि ignou इसके बारे में क्या कहता है। तो जैसा कि आपको हॉल टिकट डाउनलोड करने का जो वेबसाइट है यहाँ पर भी बताया गया है, सबसे पहले ही बताया गया है कि मोबाइल फ़ोन, ब्लूटूथ या फिर वायरलेस ईयरफोन या फिर कोई भी डिवाइस या फिर आपका स्मार्ट वॉच हो गया, बैग हो गया, हैंड बैग हो गया, या फिर पेपर, नोटबुक, बुक्स या फिर कैलकुलेटर या फिर कार की हो गया या फिर कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट हो गया, ये सब चीज़ें आप लेकर के नहीं जा सकते हैं। और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो आपका कैलकुलेटर है आप उसी कंडीशन में लेकर के जा सकते हैं। अगर एग्जाम के क्वेश्चन पेपर पर लिखा हुआ है कि आप कैलकुलेटर का इस्तेमाल कर सकते हैं तो ही आप लेकर के जा सकते हैं। तो यहाँ पर जो भी चीज़ें बताया गया है इन सब चीज़ों को आप एग्जामिनेशन सेंटर पर लेकर के नहीं जा सकते हैं। अगर लेकर के जाते हैं तो वहाँ पर क्या है कि एग्जामिनेशन सेंटर पर ये सब चीज़ें रखने का कोई भी अरेंजमेंट बंदोबस्त नहीं किया गया है। ये सब आपको अपने रिस्क पर ही रखना होगा। अगर ये खो जाता है या फिर चोरी हो जाता है तो इसमें जो है यूनिवर्सिटी आपकी कोई भी हेल्प नहीं करेगा। तो ये सब चीज़ें अगर आप लेकर के जाते हैं तो ये आपको अपने रिस्क पर कहीं पर रखना होगा। नॉर्मली मोबाइल फ़ोन आप लेकर के जाते हैं तो वहाँ पर यही होता है कि एग्जामिनेशन हॉल के बाहर आपको रखना होता है। तो बस ये चीज़ें ही आप एग्जामिनेशन सेंटर पर लेकर के जा सकते हैं और क्या क्या चीज़ें लेकर के नहीं जा सकते हैं वो भी मैंने आपको बता दिया है। इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर सकते हैं। और इसके अलावा अब तो हमारे टेलीग्राम चैनल वेरीफाइड भी हो चुका है जिसको आप यहाँ पर देख सकते हैं। साथ ही में आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।